डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं सभी। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर देखेंगे यहाँ पर 19। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये कह रखा है कि कॉस थीटा डिवाइड में 1 minus sine theta plus 1 minus sine theta divide में कॉस थीटा, ये आपका एल एच एस का पार्ट है और इसे हमें सॉल्व करते हुए लाना है आर एच एस पार्ट में 2 सेक थीटा। तो सबसे पहले आपको करना होता है कि आप लिखते हो यहाँ पे फ्रॉम एल एच एस, यानी एल एच एस पार्ट को आपको सॉल्व करना है और जो भी दे रखा है उसको आपको क्या करना है, नीचे वाले पार्ट का एलसीएम। जब भी फ्रैक्शन में आया तो उसका पहले लीजिए एलसीएम। तो एलसीएम देखिए यहाँ पर दो अलग अलग एंटिटीज दिख रहे हैं तो दोनों सेम टू सेम आ जाएगा आपका 1 माइनस साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा, और कॉस में कॉस से गुना होगा, ये हो जाएगा आपका कॉस स्क्वायर थीटा प्लस ये दोनों गुना होगा ऊपर तो 1 माइनस में साइन थीटा का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों सेम टू सेम है, गुना हो जाएगा तो स्क्वायर लग जाएगा। ठीक है, अब बस इसको सॉल्व करना है आपको। अब देखना है क्या कि ये कॉस थीटा का cos theta plus 1 minus sine theta का होल स्क्वायर, that means ये फॉर्मूला लगेगा आपका ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाला। इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, ए स्क्वायर होता है प्लस बी स्क्वायर होता है माइनस में टू ए बी होता है। उसी प्रकार यहाँ पर अगर हम लिखें तो एक लिखेंगे, यहाँ पे स्क्वायर में छूट गया ना, यहाँ पे एक प्लस बी का स्क्वायर यानी साइन स्क्वायर थीटा और माइनस में two into A into B, divide में जो है उसे आप लिखते चलो 1 माइनस में साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा। ठीक है, अब देखोगे ये आपका साइन और कॉस मिलके 1 हो जाएगा, है ना, 1 और 1 और 1 2, तो डायरेक्टली आप लिख सकते हो यहाँ पे 2 माइनस में 2 साइन थीटा, इन सबका गुना करेंगे क्या आएगा 2 साइन थीटा। डिवाइड में जो पार्ट है उसे आप लिखते चलो। ठीक है, अब इसमें से आपको 2 दिख रहा है कॉमन, 2 को कॉमन निकाल सकते हो तो 1 माइनस में साइन थीटा हो जाएगा, डिवाइड में 1 माइनस में साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा, इससे ये ख़त्म, बचेगा क्या 2 बटा में 1 प्लस में कॉस थीटा, और 1 बटा में कॉस थीटा का मतलब होता है sec theta, that means 2 sec theta, और आ गया, ये भी आपका प्रूफ करना था। ठीक है ना, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 20 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 20 नंबर क्वेश्चन में है दे रखा कि 1 plus tan square theta into 1 plus sine theta into 1 minus sine theta equal to हमें 1 प्रूफ करना है। ठीक है, लिखते हैं from L H S part से 1 plus tan square equal to क्या होता है प्यारे बच्चों, देखो यहाँ पे 1 plus tan square equal to होता है सेक स्क्वायर है। ठीक है, तो आपको यहाँ लिख लेना है सेक स्क्वायर थीटा। ठीक है, गुना इन दोनों का जब गुना कीजिएगा तो ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म में है, ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म में, और इसके लिए हम लिखते हैं ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर। तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग ऐसा वन माइनस में साइन स्क्वायर थीटा, है ना। अब ये सेक स्क्वायर थीटा का sec square theta multiply one minus sine square theta किसके लिए होता है, देखो जरा, one minus sine square theta cos के लिए होता है ना, तो आपको यहाँ लिख लेना है कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। अगेन देखेंगे आप कि कॉस गुना सेक क्या होता है, वन होता है, कॉस गुना सेक क्या होता है, वन होता है। तो यहाँ पे देखेंगे कॉस गुना सेक, कॉस गुना सेक क्या होता है, वन होगा, स्क्वायर लगा होता है, एक का स्क्वायर कर सकते हो आप चाहो तो, एक का स्क्वायर, लेकिन से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, एक का एक ही रहेगा। और यही आपको लाना था आर एच एस पार्ट में, और ये आपका प्रूव्ड हो गया, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 21 नंबर क्वेश्चन, ये इक्कीस नंबर क्वेश्चन में ये कह रखा है कि one plus tan square A into sine A into cos A equal to tan A हमके प्रूफ करके लाना है। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, थोड़ी देर पहले हमने इसका इस्तेमाल किया, one plus tan square A का क्या होता है, ये आपका सेक के बराबर होता है, सेक स्क्वायर के बराबर। तो इसके लिए हमें भी क्या करना होगा, सेक स्क्वायर लिख लेना है आपको। फ्रॉम एल एच एस पार्ट से इसका वैल्यू हो जाएगा आपका directly sec square theta into में जो है उसका आप लिखते चलो साइन ए इंटू में ये जो कॉस दिख रहा है इसको कॉस का कॉस ही रहने दीजिए, कॉस का कॉस, ठीक है। और सेक स्क्वायर थीटा के लिए आप देखो यहाँ पे सेक स्क्वायर थीटा के लिए वन बटा कॉस लिख सकते हो ना, आराम से लिख लेंगे आप, वन बटा में कॉस स्क्वायर थीटा इंटू में साइन ए इंटू में कॉस ए। तो कॉस ऊपर दिख रहा है एक, नीचे दिख रहा है आपको एक, सॉरी मैंने यहाँ पे एंगल का थीटा कर दिया, ए का थीटा। अब ये कटेगा, क्या बचेगा यहाँ पे, सिर्फ साइन ए बचेगा ऊपर वाले पार्ट में, और नीचे वाले पार्ट में सिर्फ ए को सिंगल कॉस ए बचेगा, क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ था, एक ऊपर था, तो स्क्वायर से कॉस खत्म, यहाँ पे कॉस ए अभी भी है बचा हुआ। और साइन बटे कॉस आपको पता है क्या होता है, साइन बटे कॉस, साइन बटे कॉस टेन के बराबर होता है। तो यहाँ पे डायरेक्टली टेन लिख लीजिएगा, टेन ए, और हमें यही लाना था, डैट मीन्स ये आपका प्रूव्ड हो चुका है, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye tata see you. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.